Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। और मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं अनदर वीडियो। इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे HP GK के टॉप 50 क्वेश्चंस। आप ही की डिमांड पर आपने कहा था कि एक वीडियो में ज़्यादा क्वेश्चंस को कवर कीजिए, इसीलिए हम आपके लिए आज 50 क्वेश्चन लेके आए हैं। I hope आपको वीडियो अच्छी लगेगी और ये क्वेश्चन आपको आने वाले एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो आइए ज़्यादा समय ना लेते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। हमारे पास पहला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की कौन सी प्रमुख नदी से कांगड़ा और कुल्लू घाटी का निर्माण होता है? कि वो कौन सी नदी है जिससे कांगड़ा और कुल्लू घाटी का निर्माण होता है? तो वो कौन सी नदी है? वो है आपके पास ब्यास नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेकंड, इनमें से कौन सी नदी हिमाचल प्रदेश में प्रवाहित नहीं होती? वो है हमारे पास झेलम। झेलम जो है जे एंड के में प्रवाहित होती है। थर्ड क्वेश्चन है हमारे पास, चिनाब नदी का उद्गम स्थान क्या है? या क्वेश्चन इस तरह से भी आ सकता है कि चंद्रभागा नदी का उद्गम स्थान क्या है। तो चिनाब नदी की जो सहायक नदी है उनमें से चंद्र और भागा भी एक हैं और आपको पता होगा कि दोनों के दोनों जो लाहौल स्पीति से निकलते हैं। और जो लाहौल स्पीति में कौन सा दर्रा प्रेजेंट है वो है हमारे पास बारालाचा पास। तो ये सारे के सारे जो है बारालाचा पास से ही निकलती है। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे पास, एक लोकप्रिय हिमाचली मिथक के अनुसार वह स्थान जहां रुद्र अपनी आयुधशाला में विद्युत पृथ्वी पर प्रसारित करने के लिए प्रकट हुए थे, वह स्थान दो नदियों के संगम पर अवस्थित है। वो नदियां कौन सी है? वो है आपके पास पार्वती नदी और ब्यास नदी। D is the sorry A is the right answer. Next है हमारे पास, जनविश्वास के अनुसार शतुद्री नदी को मानसरोवर झील से हिमाचल प्रदेश में लाने का श्रेय किसे दिया जाता है? वो दिया जाता है बाणासुर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, रावी नदी का वैदिक नाम क्या है? तो रावी नदी का वैदिक नाम है पुरुषानी। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारे पास, बुदिल धारा का उद्गम कहाँ से होता है? तो बुदिल धारा का उद्गम होता है मणि महेश से, जो कि चंबा में प्रेजेंट है। नेक्स्ट है हमारे पास, चंबा पतन पुल जो बिना स्तंभों के होने के कारण हिमाचल प्रदेश में अपनी किस्म का पहला पुल है, किस नदी पर बना है? तो जो चंबा पतन पुल है वो कौन सी नदी पे बना है? वो बना है ब्यास नदी के ऊपर। ऑप्शन नंबर डी जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन सी ब्यास नदी की सहायक नदी है? तो ब्यास नदी की सहायक नदी कौन सी नहीं है? तो यहाँ पे ये पूछा गया है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपके पास अली, सुकेती, बाणगंगा, उल, ये सारी की सारी जो है ब्यास नदी की सहायक नदियां हैं। अली जो है वो इसकी सहायक नदी नहीं है। नेक्स्ट है हमारे पास, गिरी नदी किस चोटी से निकलती है? तो गिरी नदी निकलती है कूपर चोटी से। नेक्स्ट है हमारे पास सतलुज हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर प्रवेश करती है? तो सतलुज कहाँ पे प्रवेश करती है? सतलुज करती है शिपकी पास किन्नौर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? सतलुज नदी तिब्बत से निकलती है, ब्यास रोहतांग दर्रे के पास ब्यास कुंड से निकलती है, रावी कांगड़ा के बड़ा भंगाल से निकलती है, यमुना पुह। तो डी ऑप्शन जो है आपका गलत आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास, किस नदी का संस्कृत नाम विपाशा है? तो विपाशा से कौन सा नाम आपके पास आता है? वो आता है आपके पास सी यानी ब्यास। नेक्स्ट है हमारे पास, ब्यास नदी का वैदिक नाम क्या है? तो अभी एक नाम हमने देख लिया जो था आपके पास विपाशा, और सेकंड नाम कौन सा है हमारे पास? वो है अर्जकिया। C is the right answer. Next है हमारे पास, चंबा किस नदी के दाएं किनारे स्थित है? तो चंबा कौन सी नदी के दाएं किनारे स्थित है जो कि बड़ा बंगाल से निकलती है, और वो कौन सी नदी है? वो है हमारे पास रावी नदी। नेक्स्ट है हमारे पास, यमुना नदी का वैदिक नाम क्या है? तो यमुना नदी का वैदिक नाम है कालिंदी। इसे आप भगवान श्री कृष्ण के नाम से भी याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास, पांवटा साहिब गुरुद्वारा किस नदी के किनारे स्थित है? तो पांवटा साहिब गुरुद्वारा जो है वो यमुना नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट है हमारे पास, रावी नदी कहाँ से निकलती है? तो रावी नदी निकलती है आपके पास कांगड़ा के बड़ा बंगाल से। तो option B is the right answer. Question number 19 है हमारे पास, हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो सबसे लंबी है हमारे पास सतलुज और सबसे छोटी है यमुना, और on the basis of volume सबसे बड़ी है चिनाब, और लेंथ के अकॉर्डिंग आपके पास सतलुज जो है सबसे लंबी नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कौन सा खड्ड कांगड़ा किले के साथ होकर बहता है? तो वो कौन सा खड्ड है जो कि कांगड़ा किले के साथ होकर बहता है? वो है आपके पास Baan Ganga. D is the right answer. Next है हमारे पास, सतलुज नदी का ऋग्वैदिक नाम क्या है? तो सतलुज नदी का ऋग्वैदिक नाम क्या है हमारे पास? वो है Studri, Stadri. C is the right answer. Question number 22 है हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन सी नदी का उद्गम स्थान हिमाचल में नहीं होता? तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो वो कौन सी नदी है जो कि हिमाचल से नहीं निकलती? यहाँ पे ये नहीं पूछा गया कि बहती, यहाँ से पूछा है निकलती, तो वो है आपके पास सतलुज नदी जो है हिमाचल से नहीं निकलती है। नेक्स्ट है हमारे पास, चंद्रभागा नदियाँ कहाँ पे आके मिलती है? तो वो कहाँ पे मिलती है? तांदी नामक स्थान पे, या आप इन्हें टांडी नामक स्थान भी कह सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास, ब्यास नदी निम्न किस जिले से संबंधित नहीं है? तो ब्यास नदी जो है कौन से जिले में नहीं बहती? ब्यास नदी कहाँ से निकलती है? कुल्लू से। मंडी में भी होती है वो और कांगड़ा में भी वो प्रेजेंट है। तो वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में नहीं है? वो आपके पास प्रेजेंट नहीं है ऊना में।
ऊना में केवल एक ही नदी है जो कि स्वान है। नेक्स्ट है हमारे पास बाणगंगा निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? तो बाणगंगा किसकी सहायक नदी होगी? बाणगंगा जो है कांगड़ा किले के साथ होकर बहती है। तो कांगड़ा के किले के साथ जो नदी है वो बाणगंगा है और बाणगंगा जो है आपके पास सहायक नदी है ब्यास नदी की। नेक्स्ट हमारे पास किस ग्लेशियर से रावी नदी का उद्गम स्थान होता है? तो रावी नदी कहाँ से निकलती है? बड़ा भंगाल नामक स्थान से, जो कि कांगड़ा में प्रेजेंट है। टोंस नदी किसकी सहायक नदी है? तो टोंस नदी जो है आपके पास यमुना नदी की सहायक नदी है। यमुना नदी की आपके पास चार ही सहायक नदियाँ आएगी, टोंस, गिरी, पब्बर एंड अंध्रा। तो चार जो है इसकी सहायक नदियाँ हैं, टोंस, गिरी, पब्बर और अंध्र नदी। नेक्स्ट है हमारे पास 28 डैश डैश नदी का वैदिक नाम अर्ज किया है। तो इसे हम पहले स्टडी कर चुके हैं, ब्यास नदी का नाम अर्ज किया है। सियूल जलधारा सॉरी जियूल धारा किस नदी की सहायक नदी है? तो जो सियूल जो है वो है आपके पास रावी नदी की। तो C is the right answer. Next है हमारे पास डोडरा कबार किस नदी घाटी में स्थित है? तो जो डोडरा कबार है वो स्थित है टोंस घाटी में। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन सी नदी ब्यास नदी की सहायक नदी है? तो यहाँ पे कौन सी है वो है आपके पास मानखुर्द। नेक्स्ट है हमारे पास ब्यास नदी का उद्गम स्थान कहाँ से होता है? तो ब्यास नदी कुल्लू से, ब्यास कुंड से निकलती है। नेक्स्ट है हमारे पास तिब्बत में मानसरोवर से प्रारंभ होकर और किन्नौर जिले में सिपकी के भारतीय सीमा में प्रवेश करती है वो नदी कौन सी है? तो आपको पता होगा तिब्बत मानसरोवर से एक ही नदी निकलती है और वो है आपके पास सतलुज नदी। नेक्स्ट हमारे पास हिमाचल प्रदेश में कितनी प्रमुख नदियां हैं? वो है आपके पास पाँच। नेक्स्ट हमारे पास चिनाब नदी का वैदिक नाम क्या है? तो चिनाब नदी का वैदिक नाम है हमारे पास अशिकिनी। नेक्स्ट है हमारे पास भाखड़ा बांध किस नदी पर बना है? तो आपको पता होगा भाखड़ा गांव जो कि सतलुज नदी के ऊपर बना है भाखड़ा बांध। नेक्स्ट है हमारे पास सतलुज नदी तिब्बत से निकलते हुए किस स्थान पर हिमाचल प्रदेश में प्रवेश करती है? तो वो करती है हिमाचल के सिपकी पास से। तो right answer is option number A. Next है हमारे पास असिकिनी नाम इन इस नदी से संबंधित है। तो अशिकिनी किस नदी से संबंधित है ये अभी हम आपको बता चुके हैं, वो है आपके पास चिनाब नदी। नेक्स्ट है हमारे पास ब्यास नदी कांगड़ा जिले को जहाँ छोड़ती है वो कौन सा स्थान है? तो कौन से स्थान से ब्यास नदी जो है कांगड़ा जिले को छोड़ती है? वो छोड़ती है मुरथल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास निम्नलिखित में से ब्यास नदी किस जिले में प्रेजेंट नहीं है? तो अगेन आपको वही क्वेश्चन आ गया, बट इसके जो ऑप्शंस हैं वो डिफरेंट है। तो कुल्लू में प्रेजेंट है, कांगड़ा में प्रेजेंट है, मंडी में प्रेजेंट है। बिलासपुर में जो है सतलुज नदी है। नेक्स्ट हमारे पास सतलुज नदी कहाँ से निकलती है? तो सतलुज नदी निकलती है मानसरोवर तिब्बत से। नेक्स्ट है हमारे पास हिमाचल प्रदेश में किस नदी बेसिन में सबसे अधिक जल क्षमता है? तो किसकी जो सबसे अधिक जल क्षमता है वो है आपके पास सतलुज, जो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिए गए हैं। अगर आपके पास चिनाब ऑप्शन होता तो आप यहाँ पे चिनाब भी लगा सकते थे, क्योंकि मैक्सिमम जो वॉल्यूम कैपेसिटी है वो है चिनाब नदी की। नेक्स्ट है हमारे पास रेणुका बांध किस नदी पर प्रस्तावित है? तो रेणुका बांध जो है वो है आपके पास गिरी नदी के ऊपर। नेक्स्ट है हमारे पास पब्बर नदी का उद्गम स्थान। तो पब्बर नदी जो है वो चांसलर चोटी से निकलती है और कहाँ पे प्रेजेंट है? शिमला में। नेक्स्ट है हमारे पास सतलुज नदी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सर्वप्रथम प्रवेश करती है? तो वो करती है किन्नौर डिस्ट्रिक्ट से। बाणगंगा किस जिले में बहती है? तो बाणगंगा कहाँ पे है? कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में। ब्यास नदी की सहायक नदी है और कांगड़ा किले के साथ होकर बहती है। नेक्स्ट है हमारे पास चंद्र और भागा नदी का आपस में संगम किस स्थान पर होता है? तो ये होता है आपके पास टांडी में। क्वेश्चन नंबर 48 है हमारे पास, जलराशि की दृष्टि से हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नदी, तो यहाँ पे आ गया चिनाब नदी। नेक्स्ट है हमारे पास पौंग बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो पौंग बांध जो है आपको पता होगा कहाँ पे प्रेजेंट है। अगर आपको पता है तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि जो पौंग डैम है वो आपके पास कहाँ पे प्रेजेंट है। तो यहाँ पे आप आइडिया लगा सकते हैं कि वो ब्यास नदी के ऊपर है। तो ब्यास नदी कहाँ पे बहती है वहाँ से आप इसका आइडिया लगा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास कौन सी नदी हिमाचल प्रदेश से होकर नहीं बहती? तो जो यहाँ पे गंगा नदी है वो हिमाचल से होकर नहीं बहती। तो गाइज इस वीडियो में 50 ही क्वेश्चन थे, बाकी जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच जाते हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।